इस वक्त की बड़ी खबर मैं आपको बता दूँ कि सुधीर चौधरी और आज तक पर एफआईआर दर्ज हो गई है। कांग्रेस ने बंगलुरु शेषाद्रीपुरम पुलिस स्टेशन में की है ये एफआईआर दर्ज। दरअसल कर्नाटक की एक स्कीम के बारे में झूठ दिखाने पर यह एफआईआर दर्ज की गई है और झूठ दिखाकर हिंदू मुस्लिम कर रहे थे। आज तक और सुधीर चौधरी ने क्या झूठी खबर दिखाई?
अब हम आपको कर्नाटक में कांग्रेस सरकार की उस योजना के बारे में बताएँगे जिसके तहत वहाँ की सरकार, कांग्रेस की सरकार जो है, गरीब अल्पसंख्यकों को ऑटो रिक्शा और टैक्सी खरीदने में 50 परसेंट की सब्सिडी देगी।
वरना क्यों कर्नाटक के आईटी मिनिस्टर प्रियांक खड़गे ने ट्वीट करके कहा कि आज तक का ये एंकर जानबूझकर कर्नाटक सरकार की स्कीम पर गलत सूचना फैला रहा है। ये झूठ पहले बीजेपी के सांसदों ने फैलाना शुरू किया और उसके बाद मीडिया के एक सेक्शन ने भी वही भ्रामक खबर चलानी शुरू कर दी। आगे प्रियांक ने लिखा कि ये जानबूझकर गलत सूचना से सरकार की छवि खराब करने का प्रयास है और इस पर सरकार कानूनी कार्रवाई करेगी। तो आखिर सुधीर चौधरी ने क्या वाकई भ्रामक खबर फैलाई? आइए इसकी जाँच करते हैं। वैसे कहना पड़ेगा क्या वाकई दोबारा से भ्रामक खबर फैलाई? प्रियांक ने जो आज तक में सुधीर का शो ट्वीट किया उसमें लिखा था, कर्नाटक में अल्पसंख्यकों को सब्सिडी लेकिन हिंदुओं को नहीं। अब यहाँ हिंदुओं को नहीं जैसे शब्द में ही अपने आप में सबसे बड़ा भ्रम है। कैसे? देखिए, पहले ये स्कीम क्या है? इस स्कीम का नाम है स्वावलंबी सारथी योजना और ये है उसका सब्सिडी अमाउंट। पहले लिखा है community, that is minority, subsidy 50%, subsidy amount 3 lakh. Community S C S T, subsidy 75%, subsidy amount 4 lakh. अब इसे ध्यान से देखिए कि सबसे पहले तो माइनॉरिटी में शामिल है सिख, ईसाई, जैन, बौद्ध और मुस्लिम। और दूसरा, सुधीर ने कहा गैर हिंदुओं को यह स्कीम नहीं मिलेगी। तो एस सी एस टी जिन्हें अल्पसंख्यकों से भी बड़ा हिस्सा मिल रहा है वो हिंदू नहीं है? जरा ये बताए सुधीर चौधरी। कर्नाटक का एससी एसटी सेंसस 2005 बता रहा है कि शहरी और ग्रामीण इलाकों में किन किन धर्मों के एससी एसटी कितने हैं। अब जरा गौर से देखिए, इन आंकड़ों में सबसे ज्यादा एससी एसटी किस धर्म के हैं। मेरा सवाल है कि आज तक यह कहना चाहता है कि एससी एसटी हिंदू नहीं हो सकता या हिंदू नहीं होता? आगे देखिए, सुधीर ने शब्दों में तो अल्पसंख्यक कौन है उसमें मुस्लिम के साथ ईसाई और जैन बता दिए, हालाँकि सिख और बौद्ध छोड़ दिए, लेकिन फिर भी बताया तो सही कि सिर्फ मुसलमान ही अल्पसंख्यक नहीं है। लेकिन, और ये लेकिन बहुत बड़ा है, बड़ी चालाकी से आज तक और सुधीर चौधरी ने अल्पसंख्यकों की बात करते हुए सिर्फ मुसलमानों को नमाज पढ़ते हुए बड़ी स्क्रीन पर दिखा दिया। तो आपकी नजर में खुले में नमाज पढ़ने वाले टोपी पहने मुसलमानों को दिखाया गया, वो भी एक ऐसा वीडियो जो कभी पहले रिकॉर्ड किया हो और हर जगह चिपका दिया जाता है। ये फुटेज किस मकसद से दिखाई गई ये आप समझ रहे हैं। इस तरह एक समुदाय को यूँ टारगेट कर ये बताने की कोशिश करके सुधीर पूरे समाज में हिंदू ही नहीं दूसरे अल्पसंख्यकों को भी बताने की कोशिश कर रहे हैं कि देखो देखो, कर्नाटक की ये नई वाली सरकार तो सिर्फ़ मुसलमानों को आपका टैक्स का पैसा बांटने में लगी है और नमाज़ को लेकर हर समय जिस तरह का बवाल मचाया जाता है, जानबूझकर नमाज़ की तस्वीरें दिखाकर ये जताने की कोशिश की, यही नमाज़ वाली समस्या आपके यहाँ खड़ी करेगी ये नई कांग्रेस सरकार। अब आप जरा सोचिए, ज़्यादातर जगहों पर ये चैनल म्यूट पर देखे जाते हैं, यानी आवाज़ बंद करके। एयरपोर्ट जाएँ तो चैनल दिखते हैं पर सुनाई नहीं देते, दुकानों पर, अस्पतालों में, हर जगह। चैनल देखे जाते हैं और सुने नहीं। और आज तक खुद को नंबर वन क्लेम करता है तो हम इन्हीं की बात को मानते हुए अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चैनल की रीच औरों से ज़्यादा है। तो ज़ीरो वॉल्यूम पर जिसने सुधीर को सुना नहीं होगा, सिर्फ़ देखा होगा और स्क्रीन पर लिखी चीज़ें पढ़ी होंगी, उन्हें क्या समझ आया होगा? दिखाई दिए नमाजी और पढ़ने को क्या मिला? कर्नाटक में अल्पसंख्यकों को ऑटो रिक्शा, टैक्सी खरीदने पर 50 फ़ीसदी सब्सिडी। अगर कोई हिंदू पाँच लाख की गाड़ी खरीदता है तो उसे गाड़ी पाँच लाख में ही मिल जाएगी। इस खबर का कैप्शन ही था, कर्नाटक में अल्पसंख्यकों को सब्सिडी, लेकिन हिंदुओं को नहीं। क्वेश्चन मार्क। आगे लगा दिया क्वेश्चन मार्क। जैसे पता तो है ही कि झूठ फैला रहे हैं, लेकिन क्वेश्चन मार्क लगाकर बच जाएँगे। जी हाँ, वही क्वेश्चन मार्क। जिसका ज़िक्र संजय दत्त ने अपनी फ़िल्म संजू में किया था। अब यहाँ देखिए, कोई हिंदू शब्द ये जताता है कि किसी भी हिंदू को सब्सिडी में शामिल नहीं किया गया है और अल्पसंख्यकों को इतनी छूट मिल रही है जो तस्वीर में नमाजी यानी मुसलमान ही नज़र आ रहे हैं। आपको दर्शक के नाते शायद ये बात नहीं समझ आती होगी, पर चैनलों को बखूबी समझ आती है। मैं पंद्रह साल देश के कई न्यूज़ चैनलों में काम कर चुकी हूँ। टीआरपी मीटिंग्स में बहुत साल पहले ही सभी न्यूज़ चैनलों में यह चर्चा की जा चुकी है कि अक्सर लोग म्यूट यानी वॉल्यूम ज़ीरो पर न्यूज़ चैनल देखते हैं, यानी चैनल देखते हैं पर सुनते शायद ज़्यादा नहीं है। इसलिए स्क्रीन पर वो सब होना चाहिए जो उन्हें बिना सुनाई दिए खबर बता सके। इसलिए यहाँ के चैनलों की स्क्रीन का हर कोना देखा, ऊपर नीचे दाएँ बाएँ हर जगह हर चीज़ से भरा होता है। और गोदी मीडिया का जब से जन्म हुआ है उसने उसी प्रैक्टिस में अपने प्रोपेगेंडा से स्क्रीन को भरना शुरू कर दिया है। ऐसी तस्वीरों का इस्तेमाल किया जाने लगा है जिसको लेकर भ्रम फैलाना ही शायद उनका असल मकसद है। जैसे यहाँ यह बताना चाहते हैं कि सिर्फ़ मुसलमान पर कांग्रेस मेहरबान, हिंदुओं को किया बलिदान।
ये झूठ है, झूठ है, झूठ है।
वहीं आइए अब जरा देखते हैं नफरत का बाज़ार गर्म करने वाले ये झूठे सांसद हैं कौन, जिन्होंने जानते बूझते आपको आधा सच ही बताया। तो पकड़ में आए वही नाम, ले देकर वही नाम, Central Union Minister for Information Technology Rajeev Chandrasekhar और इमरजेंसी एग्जिट प्रेसिडेंट, ओ I am so sorry BJP Yuva Morcha president and MP Tejasvi Surya. हाँ हाँ इमरजेंसी एग्जिट वाले।
गजब बेइज्जती है।
उन्होंने एक न्यूज़पेपर के विज्ञापन को शेयर किया। यह विज्ञापन दिया ही गया था कर्नाटक के अल्पसंख्यक विकास कॉरपोरेशन की तरफ से, जो अल्पसंख्यकों के लिए ही बनाया विभाग है। जाहिर सी बात है कि वो उनके लिए लाई गई स्कीम के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए ही विज्ञापन देगा। अल्पसंख्यक का मतलब ही है वो जो संख्या में कम है। हाँ, सुधीर की डिक्शनरी में उनका मतलब होता होगा भीड़ में टोपी पहनकर खुले में नमाज पढ़ने वाले मुस्लिम, पर असलियत तो यही है, इसलिए नाम पढ़ा है अल्पसंख्यक, यानी कम संख्या वाले। इस विज्ञापन में लिखा था, इस स्कीम के तहत वाहन की वैल्यू पर 50% या ज्यादा से ज्यादा 3 लाख तक की सब्सिडी हर बेनिफिशियरी को दी जाएगी, ताकि वो ऑटो रिक्शा, टैक्सी या कोई भी गुड्स व्हीकल खरीद सकें। आगे लिखा था कि जो भी इस स्कीम के लिए अप्लाई करेगा वो रिलीजियस माइनॉरिटीज कम्युनिटी से होना चाहिए। दोनों ही सांसदों ने ये ट्वीट किए, लेकिन ये दोनों ही अपने ही ट्वीट का फैक्ट चेक ना कर पाए। बीजेपी के ये सांसद जो आज टैक्स पेयर के पैसे का गलत इस्तेमाल, अपीजमेंट पॉलिटिक्स, आर्टिकल 14 का उल्लंघन वगैरह वगैरह जैसे आरोप लगा रहे हैं, वो भूले तो खैर नहीं है, पर आपसे ये छुपा गए कि कर्नाटक में बीजेपी सरकार ने खुद इसी तरह की स्कीम लाकर रखी थी। डिस्ट्रिक्ट इन्फो डॉट कॉम पर आप जाएं तो पता चलेगा कि बीजेपी सरकार में एससी, एसटी और अल्पसंख्यक समुदाय के बेरोजगार युवा इस स्कीम के लिए क्वालिफाइड थे। एससी, एसटी को मैक्सिमम 75% या 4 लाख रुपए तक और अल्पसंख्यकों को 50% या मैक्सिमम 3 लाख रुपए तक की सब्सिडी मिल सकती थी। वहीं कर्नाटक के स्वास्थ्य मंत्री दिनेश गुंडू राव ने राजीव चंद्रशेखर को जवाब दिया, आप भूल रहे हैं कि यही योजना बीजेपी की सरकार में भी थी। अल्पसंख्यकों के लिए अपनी नफरत में आप इतने भी अंधे ना बन जाइए कि मूर्ख दिखने लगे। अपना बेवकूफाना ट्वीट ठीक कर लीजिए। तो आइए अब आ जाते हैं ऐसे ट्वीट की सच्चाई पर। साउथ फर्स्ट से बात करते हुए एक वरिष्ठ पत्रकार और एक्टिविस्ट गौतम मचैया ने बताया कि इस योजना में कुछ भी नया नहीं है। कर्नाटक में कई बोर्ड और कॉरपोरेशंस हैं जिनके लिए वेलफेयर स्कीम्स बनाई जाती हैं ताकि उनसे जुड़ी कम्युनिटीज का अपलिफ्टमेंट हो सके। जैसे कर्नाटक में है Kodava development board, Brahmin development board, fisherman development board, SC ST development board, Valmiki development board, religious minorities development board, etcetera etcetera etcetera. पत्रकार गौतम मचैया ने और भी ज्यादा बड़ी बात बताई। उन्होंने कहा, अगर आपको जानना है कि सबसे कम्युनल स्कीम आखिर क्या है, तो वो ये है कि ब्राह्मण कम्युनिटी में अगर कोई किसी पुजारी से शादी करता है तो उसे 5 लाख रुपए दिए जाएंगे।
सोचिए। और आगे उन्होंने कहा कि ये सब कम्युनिटी बेस्ड स्कीम्स हैं। जैसे ये जो ऑटो रिक्शा स्कीम है, ये आज से नहीं, कई दशकों से हर सरकार में चली आ रही है, कुछ नया नहीं है। मचैया ने ट्विटर पर मंत्री राजीव चंद्रशेखर को कोट करते हुए लिखा कि इनका यह ट्वीट सिर्फ भ्रामक ही नहीं बल्कि बेहद सांप्रदायिक है। कर्नाटक सरकार ऑटो रिक्शा खरीदने के लिए सिर्फ अल्पसंख्यकों को नहीं बल्कि एस सी, एस टी और पिछड़ी जातियों को भी देती हैं, इनकी अलग-अलग कॉर्पोरेशंस के जरिए। और यही योजना तो बीजेपी की सरकार में भी थी, उन्होंने याद दिला दिया इन्हें। तो देख लिया ना आपने सुधीर चौधरी का एक और झूठ और उस झूठ पर पूरा एक शो। इनसे और क्या ही उम्मीद करें, क्योंकि एक बार की बात है, दोनों संपादक क्लिप वायरल होने के बाद बड़ी मुश्किल से दिल पे पत्थर रखकर आज तक के ऐसे शो का पूरा क्लिप भी सर्च करने की जरूरत पड़ गई हमारी टीम को, आईपीटी देम, पर कहीं मिला ही नहीं।
इस मामले में जेल भी जा चुके हैं।
क्या आज तक ने शो का वो अंश ही हटा दिया है? क्योंकि मिल ही नहीं रहा है। आपको मिले लिंक तो जरूर कमेंट बॉक्स में प्लीज दे दीजिएगा हमें। पर जरा सोचिए आज तक की क्या मजबूरी है कि उन लोगों को पत्रकार का दर्जा दिए बैठा है जो बीजेपी सांसदों के ट्वीट को बिना फैक्ट चेक किए चैनल पर प्राइम टाइम में दिखा देता है। इतना दुस्साहस कहां से आता है इन लोगों में? क्योंकि जनाब तो इस लाइन में भी कहीं नजर नहीं आ रहे। देखिए देखिए, ढूंढिए, थोड़ा जूम, थोड़ा सा जूम आउट, नहीं और मेहनत करो भाई झूठ फैलाने में, ताकि लाइन में आओ या फिर लाइन पर ही आ जाओ।
अगर आप सही समय का इंतजार कर रहे हैं तो हमेशा याद रखिए, सही समय कभी नहीं आता। जो समय चल रहा है आपको उसी को सही बनाना पड़ता है।
आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा?
वाह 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 भाई वाह, भ्रामक बाबा का ये ज्ञान आज सबसे ज्यादा इन पर ही फिट बैठता है। हर सरकार में अपना सही समय बना ही लेते हैं।